H J news की रिपोर्ट। ज़्यादा जानकारी के लिए इस channel को सब्सक्राइब कर लीजिए।
Ramcharan पुत्र Kallu निवासी ग्राम Vira की शादी अमोलपठा निवासी महिला वर्षा रजक से एक वर्ष पूर्व लोधी समाज के सामूहिक विवाह सम्मेलन में Pichor में हुई थी। कुछ महीनों तो सब ठीक चला, उसके बाद वह मायके जाने का पति को झांसा देकर जेवरात जिसमें गले का हार, Manglasutra, Payal, Putriya, Kardhani एवं पंद्रह हजार रुपए नकदी लेकर अपने मायके चली गई। कुछ दिनों बाद पति रामचरण जब वर्षा को लेने उसके मायके अमोलपटा गया तो पिता Bhaiyalal Rajak ने कहा कि अभी वे फूफा के यहाँ गई है, अगले महीने आना लेने। जब वह दोबारा गांव गया तो पिता बोला कि वह अभी मामा के यहाँ गई है। रामचरण का कहना है कि जब हमने रिश्तेदारों को इकट्ठा कर पूछताछ की तो लड़की के पिता ने कहा कि मैंने अपनी बेटी का विवाह ग्वालियर में कर दिया है और तुम यहाँ से जाओ। उसके बाद हमने कहा कि हमारे जेवर और नकदी दो, नहीं तो हम तुम्हारी शिकायत कर देंगे। छह माह से वर्षा के पिता के यहाँ चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन उन्होंने जेवर तक वापस नहीं किए हैं। इसके बाद खोड़ चौकी में शिकायत की है।